अस्सलाम वालेकुम। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है dog से रिलेटेड कि हम rottweiler dog की प्योरिटी को कैसे चेक कर सकते हैं और हम कैसे चेक कर सकते हैं क्या ये ओरिजिनल dog है या कोई मिक्स ब्रीड है। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो please subscribe my channel and press the bell icon. Rottweiler जो है ये बहुत ज़्यादा अच्छा dog है और बहुत ज़्यादा अच्छा गार्ड dog भी माना जाता है और ये अपनी फैमिली के साथ बहुत ज़्यादा लॉयल होता है। और कुछ dog ब्रीडर जो हैं ये आपको ओरिजिनल dog नहीं देते, आपको कोई भी मिक्स ब्रीड दे देते हैं। और rottweiler dog जो है ये बहुत ज़्यादा अग्रेसिव ब्रीड है और अगर कोई फर्स्ट टाइम dog रख रहा है तो उसके लिए ये ब्रीड बिल्कुल भी नहीं है। Rottweiler dog को रखने के लिए आपको बहुत ज़्यादा टाइम इनको देना पड़ता है, इनकी training के लिए, इनको सोशलाइज़ करने के लिए। अगर आप इनकी training अच्छी नहीं करते और इनको सोशलाइज नहीं बनाते तो ये क्या करते हैं, सम टाइम ये आपकी फैमिली के ऊपर भी अटैक कर सकते हैं। इसलिए जब भी कोई rottweiler dog रखना हो तो सबसे पहले अपने आप से क्वेश्चन करें कि क्या आप उसकी training अच्छे से कर सकते हैं, उसको टाइम दे सकते हैं, तो ही आप rottweiler dog को ख़रीदें। और ये आपकी फैमिली के लिए और आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा dog भी साबित हो सकता है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा अच्छा गार्ड dog है और बहुत ज़्यादा लॉयल होता है अपनी फैमिली के साथ। लेकिन इसके लिए आपको इसको बहुत ज़्यादा ट्रेन करना पड़ेगा और इसको बहुत ज़्यादा टाइम देना पड़ेगा। Rottweiler dog जो है ये ज़्यादातर ब्लैक और टेन कलर में ही पाया जाता है और इसमें जो उसके पाँव होते हैं और उसका जो गर्दन का हिस्सा होता है और चेस्ट का जो हिस्सा होता है वो ज़्यादातर टेन होता है और उसकी आइज़ के ऊपर जो है वो स्पॉट्स होती हैं वो भी टेन कलर की होती हैं, लेकिन इनकी चेस्ट का कुछ हिस्सा वाइट भी होता है। और अगर आपको कोई और कलर का rottweiler dog दिया जा रहा है तो आप समझ जाएं कि ये कोई मिक्स ब्रीड है, ये ओरिजिनल और प्योर Rottweiler बिल्कुल भी नहीं है। Rottweiler dog की जो चेस्ट का कलर होता है वो थोड़ा फेड भी हो सकता है। और सेकंड ये है कि इनके एयर्स जो होते हैं वो नीचे की तरफ होते हैं और बिल्कुल ट्राई एंगल शेप में होते हैं और इनके एयर्स जो होते हैं वो बिल्कुल भी खड़े हुए नहीं होते। अगर किसी Rottweiler dog के एयर जो हैं वो थोड़े खड़े हुए हैं तो वो प्योर dog नहीं होगा। और थर्ड क्या होता है कि Rottweiler dog का जो नोज़ होता है वो थोड़ा अंदर की तरफ होता है और इनकी चिन जो होती है और इनके जो फेस के मसल्स जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा हैवी होते हैं। और जैसा कि German Shepherd dog है, इसकी नोज़ जो होती है वो थोड़ी बाहर की तरफ होती है। और Rottweiler dog जो होता है इसकी फेस की जो स्किन होती है वो थोड़ी लटकी हुई होती है। नंबर फोर पे आते हैं नेल्स। जब कोई भी Rottweiler Puppy आप ख़रीदने जाते हैं तो आप लोग कभी भी उसके नेल्स पर ध्यान नहीं देते, आप बस उसका कलर देखते हैं और उसको ख़रीद कर ले आते हैं।
पर आपको हमेशा उसके नेल्स को भी चेक करना चाहिए। उस जो प्योर Rottweiler dog होगा उसके नेल्स का कलर ब्लैक होगा। नंबर फाइव पे आती है टेल। किसी किसी Rottweiler dog की जो होती है टेल वो क्रॉप्ड होती है, उसको वो काट देते हैं और कुछ dog जो होते हैं उनकी टेल जो है वो लंबी होती है और नीचे की तरफ स्ट्रेट होती है। और अगर कोई Rottweiler dog है जिसकी टेल जो है वो थोड़ी सर्कल है या कर्व्ड है तो वो प्योर Rottweiler dog नहीं होगा। और जब भी आप कोई Rottweiler Puppy लें तो कोशिश करें कि आप उसकी मदर को एक दफ़ा ज़रूर मिलें, देख लें कि उसकी मदर जो है वो अग्रेसिव तो नहीं है। सम टाइम ऐसा होता है कि अगर मदर अग्रेसिव हो तो आगे से जो उनके पपी होते हैं वो भी बहुत ज़्यादा अग्रेसिव होते हैं। और जब भी आप कोई पपी लेने जाएं तो उनको सेलेक्ट करें। अगर वहाँ पे ज़्यादा सारे पपी हैं तो आप देख लें कि जो पपी बहुत ज़्यादा एक्टिव है और थोड़ा फ्रैंक है उसको ही अपने लिए ख़रीद के लाएं। और अगर कोई पपी जो है बहुत ज़्यादा अग्रेसिव है और बहुत ज़्यादा लेज़ी है या मूडी सा है तो वो कभी भी नहीं ख़रीदें। आज हमने डिस्कस किया कि हम Rottweiler ब्रीड को कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि क्या ये ओरिजिनल Pure Breed है या कोई मिक्स ब्रीड है। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को SUBSCRIBE कीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा ताकि नई आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।